PM Modi ने रविवार सुबह दिल्ली को एक बड़ी सौगात दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को दिल्ली में Pragati Maidan एकीकृत ट्रांजिट कॉरिडोर परियोजना की मुख्य सुरंग उद्घाटन किया और साथ में छह अंडरपास का भी उद्घाटन किया। एक दशमलव छह किलोमीटर लंबी Pragati Maidan सुरंग इंडिया गेट और सेंट्रल दिल्ली की तरफ यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए आवाजाही को आसान बनाएगी। इससे पूर्वी दिल्ली, नोएडा और गाजियाबाद से दिल्ली के अन्य हिस्सों में आना जाना अब और भी आसान होगा। अभी मध्य दिल्ली और पूर्वी दिल्ली से सटे क्षेत्रों के बीच यातायात की आवाजाही बहुत मुश्किल थी। इस सुरंग से दिल्ली के इंडिया गेट क्षेत्र के कर्नाट प्लेस, चाणक्यपुरी में काम करने वाले दैनिक यात्रियों को बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। ये नया टनल पुराना किला रोड पर भारत के राष्ट्रीय खेल परिसर के पास से शुरू होती है और Pragati Maidan इलाके के नीचे से गुजरती है। इस मौके पर PM Modi ने कहा है कि आज दिल्ली को केंद्र सरकार की तरफ से आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर का एक बहुत ही सुंदर उपहार मिला है। इतने कम समय में एकीकृत ट्रांजिट कॉरिडोर को तैयार करना आसान नहीं था। जिन सड़कों के इर्द गिर्द ये कॉरिडोर बना है वो दिल्ली की सबसे व्यस्ततम सड़कों में से एक है। PM Modi ने कहा है कि दिल्ली एनसीआर की समस्याओं के समाधान के लिए बीते आठ सालों से हमने अभूतपूर्व कदम उठाए हैं। बीते आठ सालों में दिल्ली एनसीआर में मेट्रो सेवा का दायरा एक सौ तिरानवे किलोमीटर से करीब चार सौ किलोमीटर तक पहुंच चुका है। PM Modi ने इस टनल में बने आर्ट वर्क की जमकर तारीफ की। उन्होंने कहा कि वो इससे इतने प्रभावित हुए कि वो खुली जीप से बाहर निकलकर पैदल चलने लगे। PM Modi ने इसे बच्चों को दिखाने की भी सलाह दी।
मैं दिल्ली के लोगों को, नोएडा गाजियाबाद के लोगों को, एनसीआर के लोगों को और देश भर से दिल्ली जिनको आने का अवसर मिलता है उन सबको बहुत बहुत बधाई देता हूं। आज दिल्ली को केंद्र सरकार की तरफ से आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर का एक बहुत ही सुंदर उपहार मिला है। अभी जब मैं टनल से गुजर रहा था तो मन में बहुत सी सारी बातें आ रही थी। इतने कम समय में इस इंटीग्रेटेड ट्रांजिट कॉरिडोर को तैयार करना जरा भी आसान नहीं था। जिन सड़कों के इर्द गिर्द ये कॉरिडोर बना है वो दिल्ली की सबसे व्यस्ततम सड़कों में से एक है। हर रोज लाखों गाड़ियां गुजरती हैं और ये जो टनल बनी है उसके ऊपर तो सात रेलवे लाइंस गुजर रही है। इन सारी मुश्किलों के बीच कोरोना धमका, उसने एक नई परिस्थितियां पैदा की और हमारे देश में ऐसे कुछ भी काम करो तो जुडिशरी के दरवाजे खटखटाने वालों लोगों की भी कमी नहीं है। हर चीज में अड़ंगे डालने वाले होते होते ही है। अनेक मुसीबतें पैदा होती हैं देश को आगे ले जाने में। इस प्रोजेक्ट को भी वैसी कठिनाइयों से गुजरना पड़ा, लेकिन ये नया भारत है, समस्याओं का समाधान भी करता है, नए संकल्प भी लेता है और उन संकल्पों को सिद्ध करने के लिए अहर्निश प्रयास करता है। जिन मेरे श्रमिक भाई बहनों ने अपना पसीना बहाया है, वे सब, उन सबको मैं हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं, उन सबका अभिनंदन करता हूं। एक जो मैं अंदर टनल देख करके आया तो मैं कह सकता हूं, ये एक भारत श्रेष्ठ भारत का उत्तम एजुकेशन सेंटर है। मैं नहीं जानता हूं दुनिया में कहां क्या होगा, लेकिन ये देखने के बाद मैं कह सकता हूं शायद टनल के अंदर कहीं पर भी इतनी लंबी आर्ट गैलरी नहीं होगी, इतनी बड़ी लंबी आर्ट गैलरी बन गई है ये। भारत को सरसरी नजर से अगर समझना है, उसकी विविधताओं को, उसके उमंग उत्साह की पलों को पाना हो, तो ये टनल की यात्रा करके कोई आएगा, वो विदेशी होगा तो भी वो महसूस करेगा, अच्छा नागालैंड ऐसा है, केरल ऐसा है, जम्मू कश्मीर ऐसा है। यानी इतनी विविधताओं से भरी हुआ हुआ वो आर्ट वर्क है और वो भी हाथों से तैयार किया हुआ काम है। ये सब देखने के बाद मैंने जो भाषण दिया अब तक, उससे मैं थोड़ा विपरीत सुझाव देना चाहता हूं। मैं नहीं जानता हूं एक्सपर्ट लोग मेरे इस सुझाव को कैसा लेंगे। मेरा सुझाव है, वैसे भी संडे को थोड़ा ट्रैफिक कम होता है, क्या संडे चार छह घंटे जो टनल जिस काम के लिए बनी है, उसके बजाय उल्टा काम करने के लिए मैं सुझाव दे रहा हूं। संडे को चार छह घंटे किसी भी व्हीकल को वहां एंट्री न दी जाए और हो सके तो स्कूल के बच्चों को पैदल ये आर्ट गैलरी दिखाई जाए, बहुत बड़ी सेवा होगी।
दोपहर एक बजे के बाद टनल आम लोगों के मूवमेंट के लिए खोल दिया गया। अब आईटीओ और Pragati Maidan के आसपास से गुजरने वाले लोगों को ट्रैफिक जाम से राहत मिल जाएगी। दिल्ली से गाजियाबाद और नोएडा के बीच आवाजाही करने वालों को काफी राहत मिलेगी। अमूमन इस मार्ग पर सुबह और शाम पीक आवर्स में लंबा जाम लगता था। इससे एयर पोल्यूशन के साथ वक्त की बर्बादी भी होती थी। छह लेन टनल के भीतर स्मार्ट फायर प्रबंधन, आधुनिक वेंटिलेशन, स्वचालित जल निकासी, डिजिटल रूप से नियंत्रित सीसीटीवी और सार्वजनिक घोषणा प्रणाली व्यवस्था है। लंबे समय से प्रतीक्षित सुरंग भैरव मार्ग के लिए एक वैकल्पिक मार्ग के रूप में काम करेगी। इस नए टनल में एंट्री से लेकर एग्जिट तक मनोरम चित्रकारी की गई है। दीवारों पर बनी पेंटिंग सफर करने वालों के दिलों पर खास छाप छोड़ेगी। सुरंग में बनी विभिन्न चित्रों में कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक के सभी त्योहारों की झलक मिलेगी। टनल में काफी जगह पर मेटल आर्ट भी है। एक स्पेशल दीवार तो अतुल्य भारत को डेडिकेट है। इसमें दिल्ली के प्रसिद्ध स्मारकों के चित्र भी बनाए गए हैं, जिसमें संसद, जामा मस्जिद, जंतर मंतर, लाल किला, इंडिया गेट, कुतुब मीनार और लोटस टेम्पल भी शामिल है। पूरे आर्ट वर्क में कहीं भी कोई ब्रेक नहीं है। 30 से 40 किलोमीटर स्पीड से कोई गाड़ी से गुजरेगा तो पूरा आर्ट वर्क मुसाफिरों के साथ चलेगा। पीएम मोदी ने जिन छह अंडरपास का उद्घाटन किया उसमें 440 मीटर लंबा काका नगर यू टर्न अंडरपास, 400 मीटर लंबा सुंदर नगर यू टर्न अंडरपास, 380 मीटर लंबा पुराना किला के पास अंडरपास, 1032 मीटर लंबा नेशनल स्पोर्ट्स क्लब के पास अंडरपास, 540 मीटर लंबा भैरव मार्ग ring road T junction underpass और 474 मीटर लंबा सुप्रीम कोर्ट के पास अंडरपास शामिल है। मथुरा रोड और रिंग रोड के बीच Pragati Maidan के नीचे बनाई गई टनल में सुरक्षा के लिए भी कई तरह के इंतजाम करने का दावा किया गया है। लगभग डेढ़ किलोमीटर लंबी इस टनल में स्मार्ट फायर मैनेजमेंट, वेंटिलेशन और ऑटोमेटिक जल निकासी सिस्टम आदि का प्रावधान किया गया है। बता दें कि मेन टनल और छह अंडरपास के निर्माण पर भी 923 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। पांच अंडरपास और मेन टनल का काम पूरा हो चुका है और रविवार शाम से ट्रैफिक चलने लगेगा। लेकिन भैरव मार्ग रिंग रोड टी जंक्शन पर जो 540 मीटर लंबा अंडरपास बन रहा है उसे पूरा करने में अभी वक्त लगेगा। ये भी बता दें कि Pragati Maidan के अंदर जो बेसमेंट पार्किंग बनाई जा रही है उसमें करीब 4800 गाड़ियों के खड़े करने का स्पेस होगा।
यानी कि Pragati Maidan के पास बने इस नए टनल से दिल्ली वालों को जाम से बड़ी राहत मिलने वाली है। दफ्तर जाने के समय में सड़कों पर लग रहे भारी जाम से भी बहुत हद तक मुक्ति मिल जाएगी। यानी सुविधा के साथ साथ दिल्ली वालों के समय की भी बचत होगी। Bureau report, janbhawanatimes.